आपका स्वागत है, मैं सहजीत कोमार चौहान, जो से लिलेटेड बराबर वीडियो बना रहा हूँ तो आज मैं बोकारो के महला पॉल्टेकनिक में पहुंचा हूँ तो आप देख रहे होगे कि राज के महला पॉल्टेकनिक बोकारो क्याए विश्चता है और सांछ होगे के जहां सेंसे शुटा सा मंदिर भी यह यहां का मेंन बिल्डिंग हो गया मैंन बिल्डिंग आप देख रहे हैं, यहां साइड में आप देखें, तो फोस्टल है, बच्चियों के रहने की पूरी प्रोपर बयुस्ता है, कि बच्चिया यहां रह सकती है और काफी safety है चुकि यहां पर जो भी बच्चे आते हैं उनको पास यहां से permission लेना पड़ता है आप देख रहे होंगे कि यहां gate पर permission है कि permission के बिना कोई बच्चिया नहीं आएंगी जो जाएंगी तो gate पर entry होती है सारे बच्चों का hostel के सारे बच्चों का यहां entry करना होता है तो आएए अब आगे जानते हैं कि इस college में जो चुकि यह गवर्मेंट पॉल्टेक्निक college है लेकिन आपको लगेगा कि आज कल के गवर्मेंट पॉल्टेक्निक college भी private से काफी best हो गई है क्योंकि आज private college से भी अच्छा campus का building का structure देखिए क कितना खुशूरत structure से हैं तो यहां आप देखेंगे कि सरकार ने हमारी धारकंट सरकार ने हर college को काफी खुशूरत बना दिया है और campus जो है काफी change हो चुका है और हर college का structure काफी change है तो आईए आप हम लोग idea लेना चाहेंगे अगर आपको admissions लेना हो गल्स को तो यहां तो पहले सारे girls का ही admission होता है और girls को कितना rank लाना होगा किस rank पर आपको college मिल पाएगा और कौन-कौन से branch होते हैं इसके सारी idea हम लोग यहां लेंगे तो कुछ students बैठी हुई है तो चलुए सबसे पहले तो मैं आप लोग को thanks करना कि आप लोग यहां है बैठ देए तो मैं कुछ बिश्कस करना चाहूँगा आप लोग उसके तो सबसे पहले तो मुझे आप बताएं कि यहां कौन-कौन सा branch होता है मतलब कि आप अगर जार्खंड में कोई girls अगर चाहती है डिप्लोमा करने के लिए तो बुकारों में आप तीन branch में कर सकती हो एक CS का है electrical and electronics तो इसके लिए अब मुझे बताएं कि कि इतना rank लाना पड़ेगा और चुकि आर्खंड का इंट्रेंस का पॉल टेक्निक एक्जाम होता है तो इसमें rank लानी होती है तो यहां का सबसे में पेपर आपको कौन सा लगता है कि कौन सा branch है जिसका सबसे ज्यादा दिमांड है electrical का सबसे ज्यादा दिमांड है तो electrical branch लेने के लिए यहां पर आपको कितने rank की और सबसे ज्यादा पड़ेगी लगवग 1500 के लंसम मने 15 से अगर ज्यादा आता तो फिर मुश्किल है 1500 के रेंग के अंदर ही आना हुआ सबसे हैं और फिर्कास्ट की से जेनरल के लिए एक CML rank की में बात कर रहा हुआ कि जो नॉर्मल एक CML rank है लगवग 1500 में आपको 2000 तक भी मिल जाता है मेभी electrical और electronics और CS के लिए अगर मैं बात करूँ electronics 4000 to 5000 तक भी गल्स को मिल जाता है और CS के लिए 7000 तक मतलब 7000 तक भी CS मिल जा रहा है प्लेस्मेंट के लेकर मैं बात करना चाहूंगा चुकि अभी तो आप लोगों का केंपस तो काफी अप लोगों का चेंज हो चुका है काफी अच्छा इस्पेक्टर से इतम प्राइवेट पोले से भी बेस्ट हो चुका है एक इसाई सचलिटिया बढ़ गई है तो बढ़ाई में अप लोगों का मन लग रहा है तो आगे केरियर में क्या करना चाहती है अप लोगों तो पता ही होगा कि इस तरह से एक छोटा सा वीडियो था जिससे आपको आइडिया हो गया होगा कि यहां अगर आप कोई भी गल्स है तो सबसे पहले तो आपके पास दो तीन जो इंपर्टेंट रिक्वार्मेंट है वो है कि जारखंट का आपका आवासी होना चाह आप यह एक्जाम नहीं दे सकते और चाहरखंट के एक्जाम के लिए पहला तो यह इंपर्टेंट हो गया दूसरा यह है कि आप टेंथ पास आउट हो ऐसे टेंथ एफेरिंग भी बच्चे देते हैं लेकिन पास आउट होना चाहिए यहां का कंडिशन है क्यो उतना होना च इसा इन्हों ने बताया आपको की सारे रेंग के बारे में कितना रेंग लाना होगा एल्लेक्रोनिक्स में कितना लाना होगा सुरच्या की ब्हुता है यहां काफी बैतर है और साथ में यह बिल्डिंग केंपस को भी आप देखें तो आपको यह प्राइबेट पॉले से कब नहीं लगेगा तो चलिए इसके बाद मैं अच्छा यह होस्टल का भी केंपस है आप देख रहे होंगे यहां से रास्ता है और काफी अच्छा एक ग्रीन इंवार्मेंट है मतलब एक नेचुरल इंवार्मेंट के बीट यह कॉले सेटेड है काफी खुप्सूरत देख रहे होंगे आपकी यह प्रीरा के अंदर है यह पूरी व्यूस्ता है तो यह तो सब्सक्राइब देख एख रहे हैं देख रहे हैं तो यह अधर मेस मेस उस साइड मेस मेस यहां है और और नए इन बील्डिंग भी कुछ बन रहे हैं तो तो सर ये नए बिल्डिक बन रहा है तो सर ये किस तीश के लिए बन रहा है तो उमीद है कि ये 12 तीज आपको काफी कुसूरत लगा होगा तो आज की वीडियो को मैं यही सवाप करना चाहूँगा तो कल 26 जनवरी है और मेरे 5000 सब्सक्राइबर्स होने के खुशी में ये वीडियो मैं डाल रहा हूँ बोकारो के पॉल्टेक्निक कॉलेज का उमीद है कि आपको लगभग आडिया हो गया होगा कि भारत में जहारखंड आज कितनी विकास की और आगे बढ़ रहा है तो आज का वीडियो मैं यहीं सवाप करना चाहूँगा जय हिंद जय भारत